वारानसे में अनिल राजबान ने परदान मंतरी नरेंद्र मोदी की तुलना भगवान से कर दी भगवान से नरेंद्र मोदी की तुलना करते हुए उन्होंने कहा कि आज गरीब मोदी जी को भगवान समझ रहा है पूज्य मोदी जी का कोई विकल्प नहीं है 71 साल का इतिहास उसके सामने है किसी से कुछ छुपा नहीं है अब गरेव आगे बढ़ना चाहता है देश और नौजवान अपने सपनों को पूरा करने के लिए आगे बढ़ना चाहता है अनिर राज्वान ने कहा कि नौजवानों के आगे वेरोजगारी के समस्या है लेकिन उसे भी नौजवान समझ रहा है कि थोड़ी बहुत जो उम्मीद है वो मोदी जी से ही है मोदी जी लोट कर आएंगे तो हमारे जिंदगे में उम्मीद का दीपक जलेगा नौजवान इस बात को पूरी तरह से समझ रहा है हमारे जो नौ मद्दाता और 67 प्रतिशतिवा मद्दाता है वो निडायक है और फिर से कमल का बटन दबा कर फिर से मोदी जी को देश की सत्ता पर बैठाने का काम करेगा वरानसी में प्रतिश सरकार के मंतरी अनिल राजभार ने कैबिनेट मंतरी ओम प्रकाश राजभार की नाराजगी पर कहा ये बाते बहुत पहले से चल रही है जब दल से कोई नाराजगी नहीं है तो राष्टिय अध्यक्ष का आशिरवाद बारवा मिलता रहता है उसके बाद इस तरह की बयानबाजी क्यों आती है कि हमारे गड़बंदन का कोई भी साती अलग होने वाला नहीं है हम लोग एक साथ इस चुनाव को मिल कर लड़ेंगे ओमरगास राजबाद और 6 सीटों के मान के प्रेशन पर अनलील राजबाद ने कहा कि अगर समान की बात की जाए तो पिछले विदान सबाद चुनाव से लेकर अब तक बहुत कुछ दिया है बहुत बड़ा मन करके बहुत बड़ा दिल करके अमिशाह ने उनका मान समान बढ़ाया है विदान सबाद चुनाव में 8 सीटें दी और अभी उनके कारकरताओं का और उनके सपुत्र अरविंद को भी पाटी ने किस तरह से सरकार में समायोजन किया उनका महत तो बड़ा या कही कोई कमी है तो नहीं उनकी परिशानी कहा है ये तो अम प्रकास राजभर ही बहतर समझ सकते हैं उनको जितना महत तो सम्मान दिया गया वो उमिश से बहुत ज्यादा है जिस बड़पन का परदोशन हमारे दल की तरब से हो रहा है वो इसका महत ओम प्रकास राजभर को समझना चाहिए कई ऐसे मोके आए जब फैसला हो जाता है लेकिन कही न कहीं संतुष्ठ है तभी तो साथ बने है केवल राजभर समाजी नहीं बलकी गरीब बैकवर्ड चटान की तरह से मोधिन जी के साथ खड़ा है हम ओड की लिए नहीं संसकार की राजनीती करते हैं उस नाते हम किसी को छोड़ना नहीं चाहते कुछ भी कर लेंगे कोई नई बात नहीं है पहले भी प्रियंका गांदी जी धर्शन करती रही है पहले भी प्रियंका गांदी उत्तर प्रदेश में रोड़ सो करती रही है और मैं सच कह रहा हूँ जब 23 तारिख को 23 मई को जब चुनाव के परिडाम आएंगे तो आप देखेगा लोग जहां है वही खड़े नगर आएंगे क्या कुछ प्रभाव दालेगा प्रियंका का इत्तर प्रभाव पढ़ने वाला नहीं गरीब समझ चुका है पूरी तरीके से हमारा भला कहा है पूजी बोदी जी का कोई बिकल्प नहीं है आज गरीब अपना भगवान समझ रहा है मुदी जी को एक सतर साल का इतिहास उसके सामने है कुछ छुपा नहीं है अब गरीब आगे बढ़ना चाहता है देश आगे बढ़ना चाहता है नोजवान अपने सपने को साकार करना चाहता है लेकिन भी रुजगार तो परिसान है, भी रुजगार कह रहे हैं कि रुजगार नहीं मिल रहा है युवाओं को है समस्या, उस समस्या का समाधान भी मुदी जी है ये नौजवान इस बात को भी समझ रहा है ठोड़ी बहुत जो उमीद है मुदी जी से है मुदी जी लोट कर आएंगे तो हमारे जिंदगी में दीपक उमीद कचलेगा नोजवान इस बात बहुत अच्छी तरीके से समझ रहा है और आप देखिएगा कि हमारा जो नौ मतदाता है और जो युवा जो पूरे मतदाताओं का सरशट परसेंट है वो निरायक है और पूरी तरीके से भारती जन्तापाटी के कमन निसान के पड़न को दबा कर और फिर से मोधी जी को देश के सकता पर बठाने काम बात नहीं है कि पार्टी ने जितना सो मान दिया जितना महत्र किया हमारे राष्टिय अध्यक जी ने जितना आशिरबात दिया वो उमीद से बहुत जादे है और जिस बड़कपन का परदर्शन हमारे दल के तरफ से हो रहा है उसका महत्तु समझना चाहिए तो क्या ऐसा लग रहा है कि इस सम्मान का वो नहीं समझना है मोल नहीं मैं यह तो नहीं कह सकता नहीं तो बहुत सी तारिखें हम लोगों के सामने आई अब तक कोई फैसला हुआ होता कहीं नहीं निश्यतोर पर हमारे राष्टिय अध्यकी से और दल से कहीं नहीं संतुष्ठ होंगे तभी तो साथ बने हैं फोड़ी बड़ी कोई बात हो सकती है उनकी तो यह उपर का विश्य है वो बात करेंगे मैं पूरा भरूसे के साथ मैं आप सभी लोगों से कहना चाहता हूं कि हमारे कटवंधन का कोई साथ ही कहीं जाने वाला नहीं हम लों के साथ ही बने रहे हैं सर जिस तरीके से वह बार बार एक दबाव बना रहा हैं सरकार पर क्या राजभर समाज के मोट बैंक की चाहड़ी उनके हथों में सिफ है नहीं देखी यह तो बहुत दूर की बात हो गई है अब सिर्फ राजभर ही नहीं बिंधी नहीं वियार ही नहीं नुनिया चवहाण ह नहीं केवद मलाही नहीं पर्जापति कुंभारी नहीं कि जो most आइक वर्ड है जो गरीब है आज के दिन चत्तान की तरह मुदी जी के साथ खड़ा है भारती जंतापाटी के साथ खड़ा है यह हमारी परंपरा है हमारे दल का दस्तूर है हमारे लास्टी अध्यब जी का बड लग नहों बाकि गरीब पूरी तरीके से मोधी जी के साथ खड़ा है अपनी चुनाओं में पाकिस्तान की चर्चा ज़रोस से ज़्यादा हो रही है क्या कहेंगे क्यों पाकिस्तान पाकिस्तान की नारे पाकिस्तान की गुज हर तरफ सुनाई दे रही है सर्जिकल के बाद हिंदुस्तान मोदी जी के लावा कुछ देखना नहीं चाहिए अब उसका जो साइड उफेक्ट है वो यह है कि बार-बार सेना के सोरे पर उसके भीरता पर सवाल ख़ड़ा करके लोग अपना फ्रस्टेशन बाहर ला रहे हैं उसका इलाज क्या हो सकता है निश्चित लेकिन विबक्ष पताने किस बात पर उतारू है अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी तो खबर को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथी स्क्रीन पर दिखरें घंटी को दबाएं ताकि आप तक हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशन प